नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं विजय। बच्चों आज हम लोग आइगन मान और आइगन सदिश का क्वेश्चन करेंगे। हमने ऐसे भी इसके पहले वाले वीडियो लेक्चर में आपको दो आइगन मान इक्वल जब आता है तो उसका आइगन सदिश किस प्रकार प्राप्त होता है, हम एक क्वेश्चन आपको बताए हैं। आज एक और क्वेश्चन बताने जा रहे हैं और उसके बाद कुछ क्वेश्चन है ना, थ्योरम जो होता है उस टाइप का क्वेश्चन है तो उसको भी हम लोग कर लेंगे। तो चलिए देखते हैं आज की क्लास में आपको क्या क्या मिलता है। प्यारे बच्चों आपको दिया है, देखिएगा आव्यूह क्या दिया है आपको, दिया है ए कितना दिया है भाई 3 2 4 2 0 2 4 2 3 के आइगन मान और आइगन सदिश ज्ञात करना है और आइगन समष्टि भी राइट करना है। तो ए का अभिलाक्षणिक समीकरण, ए का अभिलाक्षणिक समीकरण क्या होता है, A minus lambda I is equal कितना 0। अब आप क्या कीजिएगा, ये देखो 3 minus lambda 2 4 2 0 minus lambda 2 4 2 3 minus lambda is equal 0। ये तो आप जानते हो, इसके डायगोनल में, इसके विकर्ण में माइनस लेमडा लेते जाएंगे। अब इसको सॉल्व कीजिएगा, 3 माइनस लेमडा इन दोनों का करेंगे तो कितना हो जाएगा minus lambda, 3 minus lambda minus कितना 4, फिर सेकेंड माइनस 2, माइनस 2 लीजिएगा तो क्या पाइएगा 2, 3 माइनस लेमडा माइनस कितना 8 प्लस 4, यहां पर हो जाएगा 4 माइनस माइनस प्लस 4 लेमडा। तो बच्चों यहीं पर जो बनाते हो उसको बिल्कुल एक बार दो बार चेक कीजिएगा ताकि गलत ना हो, नहीं तो फिर यहीं से मिस्टेक हुआ तो फिर आगे तो मिस्टेक होना ही है, तो इसलिए थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा। 3 minus lambda minus 3 lambda plus lambda square minus 4 minus 2 6 minus कितना 2 लेमडा माइनस 8, और ये होगा 4 4 जा 16, 16 प्लस है ना plus 16 lambda is equal 0। तो आपने क्या पाया, 3 माइनस लेमडा, इसको lambda square minus 3 lambda minus 4 कर दीजिएगा, 6 2 जा 12 minus minus plus 4 lambda minus, ये देखो कितना हो जाएगा 8 2 जा 16 ये देखिए प्लस कितना हो गया 16 plus 16 lambda is equal कितना 0। तो इनमें देखो 3 lambda square 9 lambda minus 12 minus lambda cube minus 3 lambda square plus कितना 4 लैम्डा माइनस 12 प्लस 16 और 4 कितना हो गया 20 लैम्डा और प्लस कितना 32 is equal कितना 0। चलो सबसे पहले हाईएस्ट हमारे पास माइनस लैम्डा क्यूब है, इसके बाद लैम्डा स्क्वायर है क्या, चेक कीजिएगा। तो लैम्डा स्क्वायर तो नहीं मिल रहा है, है ना। ये देखो एक बार और चेक कर लो बच्चों, 3 लैम्डा स्क्वायर है ना, 3 लैम्डा स्क्वायर माइनस कितना 9 lambda minus 12 minus lambda cube minus 3 lambda square है ना, और प्लस कितना 4 लैम्डा। तो ये कैंसिल हो गया, कोई बात नहीं। माइनस लैम्डा क्यूब है आपके पास, इसके बाद कितना लैम्डा है माइनस 9 लैम्डा और प्लस ये आ जाएगा 24 लैम्डा, ठीक है ना। तो 24 लैम्डा में 9 को माइनस कीजिएगा तो क्या पाइएगा 15 लैम्डा। ये देखो 9 और 5 मतलब 9 और कितना हो गया 15 24। तो आपने 20 लैम्डा और प्लस 4 लैम्डा 24 लैम्डा माइनस 9 किया। अब देखिए यहां पर देखो ये कितना आ गया माइनस 12 यानी 20 आ गया, और 20 में 12 फिर हटाइएगा तो आप पाइएगा 8 is equal कितना 0। अब इस पूरे को हम आगे बढ़ाते हैं, क्या आता है देखते हैं। लैम्डा क्यूब माइनस कितना 15 लैम्डा माइनस 8 is equal कितना 0। अब यदि मैं लैम्डा is equal यहां पर रखूंगा माइनस 1 है ना, एक बार और चेक कर लिया जाए बच्चों, है ना, डाउटफुल में नहीं रहना है। पहला कितना है 3 2 4 2 0 2 4 2 3, बिल्कुल 3 2 4 2 0 2 4 2 3। अब इसमें एक बार चेक कर लेते हैं और 3 माइनस लैम्डा, ये देखो ये क्लोज हुआ, माइनस लैम्डा 3 माइनस लैम्डा है ना, और माइनस कितना 4, ठीक है। माइनस 2 में लीजिएगा तो 2 3 माइनस लैम्डा माइनस 4 2 जा 8, बिल्कुल ठीक है, माइनस 8 प्लस 4 2 दूने 4 और ऋण आएगा तो ये धन 4 lambda. 3 minus lambda minus 3 lambda plus lambda square minus 4 minus 2 3 दूना 6 2 लैम्डा माइनस कितना 8 प्लस 4 चौक 16 16 लैम्डा।
यहां पर आया 3 माइनस लेमडा, ये आ गया lambda square minus 3 lambda minus 4, right कर लिया मैंने, और 6 दूने 12, 2 दूना 4, 8 दूना 16, यह हो गया 16 plus 16 lambda is equal 0। अब 3 का हम फिर से गुना किए तो 3 लेमडा स्क्वायर, 3 3 9 लेमडा, 3 चौक 12 माइनस लेमडा क्यूब। बच्चों ये देखिए यहाँ पर आपने गड़बड़ किया है, इसलिए गड़बड़ हुआ है बच्चों। ये देखो यहाँ पर आपने माइनस का गुना किया है तो माइनस लेमडा प्लस हो जाएगा, ये देखिए है ना, यहीं से मिस्टेक हो रहा है। तो 3 और 3 कितना हो जाएगा, ये देखो 3 और 3 कितना हो गया, 6 लेमडा स्क्वायर प्लस 15 लेमडा, ठीक है ना, और प्लस कितना हो जाएगा यहाँ पर 8 is equal 0। ये देखो 3 3 6, बाकी तो सब ठीक था, माइनस लेमडा क्यूब था 9 और 24 में 9 हो गया, कितना हो गया 15 लेमडा, और ये हो गया 20, यहाँ से 32 में 12 गया 20, और 20 में फिर से 12 गया तो 8। तो आपने पाया lambda cube minus 6 lambda square minus 15 lambda minus 8 is equal 0। यदि हम लेमडा is equal -1 रखें तो क्या आना है, देखो -1 रखूंगा तो प्लस आएगा, यहाँ 1 आएगा 16, सॉरी -1 रखूंगा तो यहाँ प्लस आएगा, है ना, और यहाँ माइनस आएगा, तो हमारे पास कितना हो गया 8 6 14 और 1 15 आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। तो लेमडा प्लस 1 रखने पर हमें मिल रहा है 0। तो लेमडा प्लस 1 हम लोग क्या करने वाले हैं, ये देखो इसका फैक्टर देने वाले हैं। अब किससे मल्टीप्लाई करो, लेमडा स्क्वायर से लेमडा क्यूब हुआ, आपको कितना चाहिए -6 लेमडा स्क्वायर, तो यहाँ पर 7 लेमडा करना पड़ेगा तभी तो -6 आएगा। अब -7 लेमडा हमको 8 चाहिए तो -8 लेमडा करना पड़ेगा, और लास्ट वाला तो क्या हो गया -8 is equal 0 आना ही है। इस ढंग से करते हैं, lambda 1 lambda plus 1 common निकालिएगा, 7 lambda minus 8 is equal 0, इसको आप और कर लीजिए, ये आएगा लेमडा स्क्वायर माइनस कितना 8 lambda plus lambda minus 8 is equal कितना 0। तो फाइनली आपने पाया lambda plus 1 lambda lambda minus 8 plus 1 lambda minus 8 is equal कितना 0। तो ये हो जाएगा लेमडा प्लस 1, यहां से आएगा लेमडा माइनस 8 और यहां आएगा लेमडा प्लस 1। तो आपने पाया लेमडा is equal 8 और ये 1 1 दो बार है तो -1 -1 दो बार आ गया। अब इनके संगत हम लोग को क्या करना है, आइगन सदिश निकालना है। तो सबसे पहले हम ले लेते हैं डिफरेंट जो मान है लेमडा is equal 8 के संगत आइगन सदिश क्या लीजिएगा, आप लीजिएगा x1, यहां पर लेंगे x1 x1 x2 x2। यदि पंक्ति x3 पंक्ति में लिख रहे हैं तो डैश लगा दीजिए, इसका ट्रांसपोज परिवर्त है, तब हमको क्या मिलना है, a minus lambda I x1 is equal 0। ये अवयव समीकरण, इसमें हम रखेंगे a minus कितना 8i और x1 is equal कितना 0। अब इसमें चलो सॉल्व करते हैं। A का वैल्यू 3 2 3 है, तो 3 माइनस 8 2 3 2 0 माइनस 8 2 4 2 3 माइनस 8। एक बार और चेक कर लेते हैं, यही है कि नहीं पता चल जाना है। ये देखिएगा 0 0 0। चलो 3 2 3 3 3 2 4 है बच्चों, 4 2 3 है, 3 2 4 है, 3 2 4 3 2 4 4 2 3, ठीक है, 2 0 2, बिल्कुल ठीक है। अब इसको क्या करो, माइनस कितना करो 5 2 4, यह आएगा 2 माइनस 8 2 और 4 2 माइनस 8। मैंने कहा था आप यदि यहां पर संक्रिया लगाना चाहते हैं तो संक्रिया लगा दो, या फिर इसको इक्वेशन बना करके किन्हीं भी दो इक्वेशन को सॉल्व करो, आपको आंसर मिल जाना है। तो पहला इक्वेशन हमारा बना minus 5x1 plus 2x2 plus 4x3 is equal 0। दूसरा इक्वेशन हमारा बना 2x2 minus 8x1, sorry 2x2 की जगह 2x1 8x2 plus 2x3 is equal 0। तीसरा समीकरण और आएगा, उसको भी ले सकते हो, मैं दोनों ही के लेकर के हल कर लेता हूं। यहां पर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लगाता हूं वज्रगुणन विधि, तो कितना हो जाएगा देखो 2 दूना 4 ये हो गया, और यहां से कितना हो गया 8 चौक 32 प्लस 32 हो गया। x2 अपान x2 के लिए देखो x2 ले रहे हैं तो 4 2 जा 8 पहले लेंगे और 5 दूना 10, ये देखिए 10 हो गया, और x3 के लिए 8 पंचे 40 माइनस कितना 4। तो आपने पाया बच्चों x1 अपान 36, x2 अपान कितना 18 और x3 अपान 36। हम इस पूरे को 18 से डिवाइड करेंगे तो x1 अपान 2 है ना 2, x2 अपान 1 और x3 अपान 2, यानी आपने 18 से भाग दे दिया, आपने 18 से भाग दे दिया। तो आपको यहां पर ऐसा लिखते हैं हम लोग, is equal के मान लेते हैं और बाद में इस के को 1 रख देते हैं, 2k x2 is equal 1, x3 is equal 2k। तो k is equal क्या लेते हैं, 1 लेने पर लीजिएगा, आप k is equal 1 लेंगे तो x1 is equal कितना मिलेगा 2, x2 is equal 1, x3 is equal 2। तो आपने पाया 8 के संगत कितना 2 1 2, ठीक है।
इस प्रकार आप पा लिया। अब देखो लेमडा is equal -1 के संगत दो मान है, आइगन सदिश आप लीजिएगा x2 is equal x1 x2 x3 and और यहां पर इसके लिए दोनों के लिए जगह रख देंगे x3 is equal दो वैल्यू आएगा, दो मान है बराबर दो वैल्यू आना है, तब आव्यूह समीकरण हमको मिलना है a minus lambda के जगह क्या रख देंगे माइनस, और ये आ जाएगा कितना x is equal 0 या x2 x3 जो भी लिखना है। अब इस तरीके से यहां से हमने क्या किया, इसको a plus आई रखा, x is equal कितना हुआ 0। अब इसमें देखो a कितना है 3 -1 2 4 2 0 -1 2, ये हो गया 4 2, ये हो जाएगा 3 -1, और यहां पर x1 x2 x3। बच्चों जब दो मान इक्वल आता है तो मैंने कहा था केवल एक समीकरण आएगा, तीनों मान इक्वल होगा, आप ऑपरेशन भी लगा सकते हैं, डायरेक्ट ले सकते हैं। तो आपने पाया, ये देखो 2 2 4, ये देखिएगा आपने पाया 2 2 4, और यहां पर आया 2 -1 2, और यहां पर आया 4 2 2। ये देखिए अब इनको सॉल्व कीजिएगा, x1 x2 x3 है ना, ऑपरेशन लगा सकते हैं यदि लगाना है तो। यहां पर आप क्या कीजिएगा, देखिए यदि हम देखो एक सेकंड बच्चों, हमारे पास 3 2 4 है, है ना, 4 2 3 है, x is equal -1 है, तो इसमें निकालिएगा, देखते हैं क्या आता है। यदि हम इन दोनों को लेकर चलते हैं, एक मिनट बच्चों, यहां पर -1 है तो +1 होगा ना, ये गड़बड़ हुआ है बच्चों, यहाँ -1 है तो +1 होगा, इसीलिए गड़बड़ डिफरेंट आ रहा है। तो ये हो जाएगा 4 2 4 और यहाँ पर 2 1 2 और ये 4 2 4। अब देखो तीनों समीकरण इक्वल है कि नहीं है, बिल्कुल है। मैं यहां से 2 का कॉमन निकालूंगा, यहां से 2 का कॉमन निकालूंगा, तीनों बराबर आएगा कि नहीं आएगा। तो इस प्रकार यदि हम देखें, यदि आप ऑपरेशन लगाना चाहते हो तो R2 tends to क्या कर सकते हो, है ना, R1 R2 tends to R2 minus कितना, यहां पर 1/2, यहां पर क्या लिख सकते हो R1 R3 tends to R3 minus कितना R1। आपके ऊपर है आप कैसा करना चाहते हो, या मत लगाओ कोई दिक्कत नहीं है, है ना, नहीं लगाओगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको मिलना है इस तरीके से, ठीक है ना, इक्वल है तो आपको एक ही इक्वेशन मिलेगा, चाहे आप डायरेक्ट लिख सकते हो कोई दिक्कत नहीं है। आपको इक्वेशन मिला प्यारे बच्चों 4x1 2x2 4x3, 2 को हटाइएगा क्या पाइएगा 2x1 x2 और ये हो जाएगा 2x3 is equal कितना 0।
अब देखो इनमें जब भी इक्वेशन तीन में से दो एक इक्वेशन मिलता है तो हम लोग क्या करते हैं, किसी भी एक को जीरो लेकर के, दो को जीरो लेकर के, यदि मैंने लिया x1 is equal 0, आपके ऊपर है आप क्या करोगे, किसको जीरो लेना चाहते हो, तब मुझे मिलेगा x2 plus 2x3 is equal 0, x2 is equal कितना -2x3, यानी x2 upon 2 is equal x3 upon कितना -1। तो यहाँ पर 2 - 1 आया, तो इसका मतलब समझिए x2 हमने पाया, ये देखो x1 is equal 0 है, x2 is equal 2 हो गया और ये -1 हो गया, एक समीकरण। अब यदि हमको मिलता है, हम लेते हैं, चलो x3 को 0 लेते हैं या x2 को ले लो, आपके ऊपर है, तब हमको मिला 2x1 plus कितना x2 is equal 0, तो क्या पाइएगा 2x1 is equal minus x2 और x1 upon -1, या उधर ही रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, 2। तो हमने पाया ये x3 x1 कितना -1 0 और 2, इस तरीके से ये हमको मिला। ठीक है बच्चों, तो यही क्या है, आइगन मान है। ठीक, बस इसी ढंग से आपको क्या करना है, ज्ञात करना है प्यारे बच्चों, ठीक है ना। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं, देखते हैं। ये देखिए क्या दिया है, दर्शाई कि वर्गावयु ए तथा इसके परिवर्त ए डैश समान आइगन मानों को रखते हैं। तो देखते हैं प्यारे बच्चों क्या आता है। चूंकि हम जानते हैं, ये जानते होंगे आप, a minus lambda आई का डैश क्या जानते हो आप, A dash minus lambda I dash जानते हैं। और चूंकि I dash किसके बराबर होता है, यहां पर लिख देता हूं, इधर दिखेगा नहीं आपको। चूंकि I dash के बराबर क्या होता है, आई होता है, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ए माइनस लेमडा आई और इसको डैश लेंगे तो ये हो जाएगा ए डैश माइनस कितना हो गया, लेमडा आई हो गया। अब हम क्या लेंगे, दोनों पक्ष में मॉड ले लेंगे, डिटर्मिनेंट्स ले लेंगे। तो डिटर्मिनेंट्स लेने पर क्या आएगा, ए माइनस लेमडा आई और ये होगा डैश is equal, यहां पर आएगा ए डैश माइनस कितना लेमडा आई। अब यहां पर क्या होगा बच्चों, आपको मालूम है यदि ए डैश है ट्रांसपोज किया हो आप तो उसका परिवर्त का जो डिटर्मिनेंट्स है वापस वही आता है, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये वापस वही हो जाएगा A minus lambda I is equal कितना ए माइनस लेमडा आई। अब यदि हम लेते हैं A dash minus lambda I is equal कितना 0, तब हमको अवश्य ही क्या मिलेगा, A minus lambda I is equal 0। तो देखो इसको मान लो है ना 1 और ये इसको मान लो 2। तो समीकरण 1 में ए डैश का आइगन मान क्या है, लेमडा, और 2 में ए का आइगन मान क्या है, लेमडा है। इस प्रकार ए और इसके परिवर्त आव्यूह ए डैश के आइगन मान क्या होते हैं, समान होते हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, बस इसी ढंग से आपको क्या करना है, फाइंड करना है। दोनों लेमडा आया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, यहां पर देखना, दर्शाइए किसी आव्यूह का एक आइगन मान 0 है यदि और केवल यदि आव्यूह अव्युत्क्रमणीय है। अव्युत्क्रमणीय मतलब क्या होता है, डिटर्मिनेंट्स ए, यदि ए आव्यूह है तो डिटर्मिनेंट्स ए क्या होता है, 0 के इक्वल होता है। ठीक है, तो चलो अब देखते हैं यहां पर सबसे पहले इस पॉइंट को देखिएगा। इसके लिए लेते हैं यदि भाग। मान लो, देखो दिया है, मान लो आव्यूह ए का आइगन मान कितना है, 0 है, तब हमें दर्शाना है कि आव्यूह ए क्या है, अव्युत्क्रमणीय है। इसका मतलब अव्युत्क्रमणीय है अर्थात determinants A is equal 0। अब इसके लिए क्या करोगे, अब दर्शाना है तो ए का अभिलाक्षणिक समीकरण क्या जानते हो, अभिलाक्षणिक समीकरण A minus lambda I is equal 0। Lambda के जगह वैल्यू डालो, चलो कितना वैल्यू है लेमडा की जगह, ये हमको दिया है ना, आइगन मान 0 है, डाल दिए। तो इसको सॉल्व करेंगे तो a is equal 0 आया, तो यही तो हमको लेकर आना था। अतः आव्यूह ए अव्युत्क्रमणीय है, यही हमको लाना था। अब हम लोग क्या करेंगे, केवल यदि भाग में आएंगे, केवल यदि भाग, यहां पर आव्यूह ए अव्युत्क्रमणीय है, यह हमको लेना है। तब हमें सिद्ध करना है, दर्शाना है, क्या दर्शाना है कि ए का आइगन मान क्या है, 0 है, 0 है। इसके लिए देखें, चलो चूंकि यहां पर देखिएगा ए का आइगन मान 0 है, चूंकि ए अव्युत्क्रमणीय है, मतलब Determinants A is equal 0। हम इस पूरे को सेट करके राइट कर सकते हैं क्या? बिल्कुल कर सकते हो। यदि इतना कर दिए तो इस प्रकार कहेंगे ए का आइगन मान क्या है, 0 है। सिद्ध हो गया बच्चों, बस यही दर्शाना है आइगन मान कितना है, 0 है। ठीक है, बस इसी ढंग से काम करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। सिद्ध कीजिए कि अदिश लेमडा आव्यूह ए का अभिलाक्षणिक मूल होगा यदि और केवल यदि ए माइनस लेमडा विचित्र या व्युत्क्रमणीय आव्यूह है। तो देखो फिर से यदि भाग, ये देखो यदि और केवल यदि भाग है ना, तो मान लो लेमडा आव्यूह ए का अभिलाक्षणिक मूल है, तो यहां पर हमको दर्शाना है क्या यह विचित्र आव्यूह है। तो डायरेक्ट ले लेते हैं ना, मान लो लेमडा आव्यूह ए का अभिलाक्षणिक मूल है, तो क्या दिया है, अभिलाक्षणिक मूल है मतलब ऐसा है। अब यही तो कंडीशन है किसका, विचित्र आव्यूह का। आपको मालूम है ना, यदि a is equal 0 है तो अव्युत्क्रमणीय होता है। क्या होता है, अव्युत्क्रमणीय है। भाई आपको ये दिया है, अतः कह देंगे कि a minus lambda आई क्या है, अव्युत्क्रमणीय है, विचित्र है। इसको देखकर समझ में आ रहा है ना। अब देखो दूसरी ओर केवल यदि भाग में आओ, केवल यदि भाग, ये देखिए मान लो a minus lambda आई क्या है, विचित्र आव्यूह है, अव्युत्क्रमणीय है। तो विचित्र आव्यूह को हम क्या लिखते हैं, a minus lambda I is equal 0 लगाते हैं, लिखते हैं। अब a minus lambda I 0 है तो यहां पर देखो लेमडा आव्यूह का अभिलाक्षणिक मूल है कि नहीं है, तब लेमडा आव्यूह ए का क्या है, अभिलाक्षणिक मूल है। बिल्कुल, बस इसी ढंग से आपको क्या करना है, फाइंड करना है प्यारे बच्चों, याद रखिएगा, ठीक है ना। आया समझ में? बस इसी ढंग से काम करना है, ठीक। तो चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। ये देखिएगा, यदि एक कोई व्युत्क्रमणीय आव्यूह है तो सिद्ध कीजिए कि ए इनवर्स के आइगन मान ए के आइगन मानों के व्युत्क्रमणीय होंगे, ये हमको ज्ञात करना है। यदि ए व्युत्क्रमणीय आव्यूह है तो इसके लिए हम लोग मान करके चलते हैं। देखो व्युत्क्रमणीय मतलब क्या हो गया, a not is equal 0, determinants a not is equal 0। तो मान लेते हैं, मान लो लेमडा आव्यूह ए का आइगेन मान है तथा x संगत आइगेन सदिश है, तब क्या लेकर के चलेंगे, x is equal lambda x, ये लेकर के चलते हैं। अब हम इसमें क्या करने वाले, देखो राइट से और लेफ्ट से, है ना, राइट से क्या करेंगे, ए इनवर्स का हमने गुना किया इसमें, ये देखो ए इनवर्स का हमने गुना कर दिया और साहचर्य नियम लगाया, ये देखिएगा कोष्टक बदल दिया मैंने, ये हो गया ए इनवर्स, समझिए लेमडा एक्स, या लेमडा को ऐसा कर सकते हैं बाहर कर दो, लेमडा को हमने बाहर कर दिया, कांस्टेंट है एक्स। अब देखो इसमें यहां पर A inverse A is equal क्या होता है, आई, आप लिखो चलो आई, तो I x is equal lambda A inverse x। अब आई क्या हो गया, तत्समक है, हटा दो, आई तत्समक है, तो यहां पर क्या हो जाएगा, x is equal कितना, ए इनवर्स, ये हो जाएगा लेमडा ए इनवर्स एक्स यहां से। अब इसमें हम क्या दे सकते हैं, देखो A inverse x is equal 1 upon कितना, लेमडा एक्स, ठीक। तो इससे क्या स्पष्ट हुआ, 1 अपान लेमडा ए इनवर्स का क्या है, आइगेन मान है, ठीक है। इसका विलोम भी ले सकते हो आप, केवल यदि भाग समझिए विलोमता यहां पर ले लो, मान लो अब लेमडा की जगह दूसरा कांस्टेंट ले लो के, ए इनवर्स का आइगेन मान है, ठीक है ना। चूंकि ए क्या है, व्युत्क्रमणीय है, अतः ए इनवर्स का अस्तित्व है, बिल्कुल है। अब क्या कर सकते हैं, तो इंप्लाइज के ए इनवर्स का आइगेन मान है, यहां पर हम कहेंगे के ए इनवर्स के होल इनवर्स का, क्योंकि व्युत्क्रमणीय है ना, व्युत्क्रमणीय है, आइगेन मान है, और यहां पर कहेंगे के ए का आइगेन मान है। तो बच्चों यही हमको लेकर आना था।
ठीक है, यानी ये देखो ए इनवर्स के आइगन मान और ए के आइगन मान दोनों एक दूसरे के क्या है, व्युत्क्रमणीय है। व्युत्क्रमणीय है मतलब आपने इधर से लिया फिर उधर से लाए, ठीक है ना। तो इस ढंग से आपको क्या करना था, प्राप्त करना था। चलिए आगे देखिए क्वेश्चन नेक्स्ट क्या है, देखिएगा। ये देखो, यदि लेमडा एक व्युत्क्रमणीय आव्यूह का आइगन मान है तब हमें इसको आइगन मान बनाना है, ठीक है। तो मान लेते हैं, मान लो ए एक व्युत्क्रमणीय आव्यूह है, तब हम व्युत्क्रमणीय आव्यूह तो इनवर्स का अस्तित्व होगा, तो हम डायरेक्ट लिख सकते हैं A A inverse is equal I is equal A inverse A, और जहां ए इनवर्स के बराबर होता है adjoint A upon determinants A. अब देखो लेमडा आव्यूह ए का आइगन मान है, अभिलाक्षणिक मूल है, चूंकि लेमडा लेमडा ए का आइगन मान है, अतः हम इसका अभिलाक्षणिक समीकरण क्या लिख सकते हैं, समीकरण A minus lambda I is equal 0। अब यहां पर ए लेमडा के जगह समीकरण इसको मान लो एक, समीकरण एक से क्या लीजिएगा, ए ए इनवर्स I के जगह रख देंगे और फिर वहीं से हम ए इनवर्स का भी वैल्यू डाल देंगे। ये क्या है, adjoint A upon adjoint A upon कितना हो जाएगा इसका, यहां पर डिटर्मिनेंट्स कितना ए is equal कितना 0। ठीक है बच्चों, अब इनमें से हम क्या करते हैं, कॉमन लेते हैं। देखो कैसा होगा, यहां से आप कॉमन लीजिएगा तो इनमें से इस पूरे को बाहर करना है मुझे, तो लेमडा ए को बाहर किया, डिटर्मिनेंट्स ए को भी बाहर किया, ठीक है ना। ये देखिएगा, तो यहां पर क्या मिलेगा, ए तो था, इसका आएगा determinants A upon lambda minus कितना, एडज्वाइंट ए। ये देखो आप एक काम कर सकते हो, इसको अंदर ले जाकर के देखिएगा, इसको कैंसिल कीजिएगा, वापस आएगा कि नहीं आएगा। इनमें से माइनस को भी मैंने कॉमन ले लिया, चलो तो यहां पर A not is equal 0 है, तो ये क्या हो जाएगा, एडज्वाइंट ए माइनस कितना determinants A upon lambda is equal कितना 0। तो इनको हटाइएगा तो क्या पाइएगा, adjoint A minus determinants A upon lambda I is equal कितना हो गया 0। ठीक है बच्चों, यानी यहां पर कुछ नहीं है, मतलब क्या है, आई लगा सकते हैं हम लोग, इसको हम लोग क्या लगा सकते हैं, यहां पर आई लगा सकते हैं, ठीक है ना। ये देखिएगा आई, कोई दिक्कत नहीं है, आई कहीं भी लग जाता है। अब इस प्रकार ये देखो ये अभिलाक्षणिक समीकरण बन गया। तो इस प्रकार determinants A upon lambda adjoint A का क्या है, आइगन मान है। यही हमको लाना था प्यारे बच्चों, आइगन मान है। ठीक, तो बच्चों ये भी आपको समझ में आया होगा। एक और क्वेश्चन है, इसको बना लीजिएगा आप लोग, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आसानी से आप सदिश निकाल सकते हो, है ना। बस कुछ नहीं है, अभिलाक्षणिक समीकरण a minus lambda I is equal 0 लेकर बनाना है और यहां पर आप लेमडा का मान निकालोगे और उनके संगत जैसे हम पहले आइगन सदिश निकाले थे वैसे ही निकालना है। ठीक है प्यारे बच्चों, इसका आइगन मान भी दिया है, ये आपको सिद्ध करना है, निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। Cos theta minus lambda sine theta, sine theta minus cos theta minus lambda और सॉल्व कीजिएगा, आपको मिल जाना है। ठीक है प्यारे बच्चों, तो आज का क्लास हम यहीं तक रखेंगे, इसको बना लीजिएगा आप, ठीक है, नहीं बनेगा तो जरूर बताइएगा, ठीक है, और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखें। आज का क्लास यहीं तक रखेंगे प्यारे बच्चों। यदि हमारा क्लास अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।